प्रोटीन प्रोटीन प्लस जो लड़िकिया है छोटी से लेकि मीडियम से बड़ी हर ताइप की जो महीला है मेल फीमेल हम ले सकते हैं या फिर हम बुजूर्गों को दे सकते हैं जो कि 60 साल से जाध है क्योंकि उनकी बॉड़ी परियापत तरीके से न्यूट्रिशन एफ्जॉप नहीं कर पाती मैक्रोज माइक्रोज तो उनके समें तो आज इस वीडियो हम पूरी चीज़ देखेंगे जो प्रोटीन प्लस है वो किनके लिए बेस्ट है तो चलिए हम फटा फट देख लेते हैं सबसे पहले हम देखें इसकी प्राइस की तो 280 का आता है जो करीवन 200 से 250 से 270 का मिल जाता है ओनलाइन आप जानते है वेव प्रोटीन जो की दूद से बनता है कैसीन में दूद से बनता है लेकिन जो वेव प्रोटीन की प्रोसेस रहती है उसी से ही कैसीन निकलता है अलग तरीके से तो कैसीन जो की स्लो डाइजेस्ट होता है वेव प्रोटीन जो सबसे जाधा डाइजेस्ट हो क्या हम इसको बच्चों को दे सकते या फिर bodybuilding के लिए काम आता है तो इसमें 100 gram में से आप देख सकते हैं जो protein है वो केवल 33 gram protein है और carbohydrate 55 gram है और जिसके अंदर sugar 23 gram sugar है और fat मिला है 2 gram और उसके लबाव vitamin A, C, E, iron zinc, vitamin D, calcium, magnesium, K, B1, B2, B6, folic acid वगरे जितने भी multivitams, minerals है, microbes है वो complete इसके अंदर दिये है और इनमें back side के साथ लिखा है इनोंने कि 3 serving अगर आप लेंगे, sorry, 1 serving में 3 scoop है मतलब अगर आपको बोले कि 1 serving लेना है मतलब आपको 3 चमच लेनी है और 1 चमच में 10 gram आएगा त तो 3 चमच में 30 gram तो 100 gram में के हिसाब से 33 gram है तो एक चमच में किता हुआ 3.3 gram तो मान लिजिए आप 3 चमच भी लेते है तो आपको किता मिलता है एपरोक्स 10 gram के आसपास 9.9 gram 10 gram तो आप क्या लगता है 10 gram protein आपको जरूरी है मतलब परियाप्त है जी नहीं बॉड़ी बिल्डिंग के लिए 500-300 gram प्रोटीन लेना पड़ता है तो 10 gram यह तो होगी नहीं पाएगा तो बॉड़ी बिल्डिंग के लिए तो बिल्कुल नहीं अब बात आती है जो जिम नहीं जाते मेल फीमेल एडल्ड की वो ले सकते है डेफिडिटली 10 gram 20 gram जो भी 10 gram तीन इसको पाप अगर अगर अब डेली लेंगे तो आपको आसानी से आप 9 से 10 gram protein मिल जाएगा और उसका लाबा मल्टी वाइटामिस मिनरंस मिलेंगे ध्यान रगए इसका तो शुगर मिलेंगे 23 gram जो की प्रोब्लम वाले बात नहीं हमारी daily recommended dose के अंधर ही आती है ये sugar तो overall जो जिम नहीं जाते है उनके लिए best है जिम जाने के लिए ये ले कोई फाइदा नहीं है पेसे बिगाणने का काम है और जो भुजूर के वो भी ले सकते है कम से कम 2 चमज 3 समज भी ले सकते है कोई प्रो रही है बान वीटा वगेरा जितने भी चीजे तमाम चीजों को छोड़ देजी आप हवलिक्स का प्रोटीन प्लस लेजी क्योंकि इसके अंदर प्रोटीन है वे प्रोटीन आप सोय प्रोटीन और उसके लवा कैसिं तीन टाइप के प्रोटीन है जो की slow digestion, medium digestion और fast digestion जो प्रो चार पाफ चे साल के उमर को आप दो चम्मची देख दो चम्मच आप डाले जिसमें complete vitamins, minerals और macros जो है जिसमें protein, carb, fat और परियाप तो एक दिन के लिए काफी है तो मेरे हिसाब से बच्चों के लिए best केवल बच्चों के लिए और या उनके लिए best जो जिम नहीं जाते है औ आप क्लिक करेंगे तो आपका अच्छे discount के साथ Amazon Flipkart पे मिल जाएगा और दियान रखी अगर आप जिम जाते है तो इसको बिल्कुल ना ले इस पर पेसे बेस्ट ना करें जनरल प्रोटीन है डेली जो सुबह lifestyle जीते है normal उनके लिए है overall heavy workout के लिए नहीं है तो अगर आपक कि अग coloc जाएगा जय ले लेजो में आपको जीता है विल्ग जीर जारी जांख।